सुप्रभात छात्रों, कैसे हैं आप सभी? ठीक हैं? देखिए, आज मैं इस वीडियो में क्लास सेवेंथ का अध्याय तीन और पाठ का नाम एक थी गाय, एक कहानी पढ़ाने जा रहा हूँ। ध्यानपूर्वक देख दीजिएगा, एकदम ध्यानपूर्वक सुनिएगा, जिससे कि आपको कहानी में कहीं भी बोरियत फील नहीं होगा। देखिए, कहानी ही प्रारंभ करते हैं यहाँ से। याद रखिए, एक थी गाय चैप्टर का नाम है। भीमक नाम का एक राजा था। वह बड़ा सुखी था, संतुष्ट था, धर्माचारी और सदाचारी भी। उसके पास सैकड़ों गाँव सैकड़ों गाँव और हजारों गायें थी। उन दिनों गायों से ही आदमी की संपत्ति आंकी जाती थी। जिस आदमी के पास जितनी अधिक गाय होती, वह उतना ही धनी माना जाता था। भीमक राजा के उसी राज्य में एक गरीब किसान भी रहता था, जिसके पास कुल मिलाकर केवल एक गाय की संपत्ति थी। गाय भी उसी की तरह बड़ी सीधी सादी भोली भाली थी। सुबह अकेली चरने के लिए निकल पड़ती और सांझ के समय घर लौटती। उसका केवल एक नन्हा सा बछड़ा था, जो रोज शाम के समय गले में बंधी रस्सी खींचे बाहर की ओर देखता रहता कि माँ कब लौटती है। इसी प्रतीक्षा में अधीर बैठा रहता। अधीर मतलब बेचैन होकर। वह गाय कामधेनु की तरह अच्छे लक्षणों वाली थी। सांचे में ढले सींग, दूध सा धुला सफ़ेद रंग, काली काली कजरारी आँखें, काले मजबूत खुर जैसे किसी ने गढ़कर बनाए हो। ऐसी सुंदर भली गाय को पाकर गरीब किसान अपने भाग्य की सराहना किए बिना नहीं रहता था। एक दिन गाय रोज की तरह जंगल से लौट रही थी कि रास्ता भूल गई और घनी झाड़ियों के जाल जंजाल में कहीं उलझ कर रास्ते से भटक गई। बहुत देर तक वह इधर उधर भटकती रही, पर लाख कोशिश करने पर भी कहीं रास्ता सूझ नहीं पाया। इतने में सांझ ढल गई और घना अंधेरा घिर आया। ऐसी दशा में अब कहाँ जाए, क्या करे, वह खड़ी खड़ी सोचती रही। घर में बछड़ा रंभा रहा होगा। रंभा नाम समझ बछड़े की आवाज़। दिन भर का भूखा प्यासा, फिर जंगल में अनेक हिंसक पशु भी तो रहा करते हैं। देखिए आगे देखते हैं। किसी ने उसे कहीं उसे अपना आहार बना लिया तो फिर क्या होगा? नन्हा निरीह बछड़ा कहाँ जाएगा, कैसे जीवित रहेगा? यह सोचते हुए गाय कांप उठी। तभी नीचे अंधेर बीहड़ से भूखे शेर की दहाड़ सुनाई दी। सारा सोया जंगल, पेड़ पौधे, पशु पक्षी सभी सहसा कांप उठे। गाय कान खड़े होकर खड़े कर पूंछ उठाकर बिदक पड़ी। शेर दो ही छलांग में उसके सामने आ पहुंचा। लंबी लंबी लाल जीभ से अपनी पूंछ को चाटता हुआ गरजा, ठहर, कहाँ भागती है? मेरे पंजे से बचकर निकल भागने की हिम्मत है तुझ में? जानती है मैं कौन हूँ?
उसने कांच की सी चमकीली बड़ी बड़ी आंखों को घुमाते हुए देखा। डर से गाय के रोंगटे खड़े हो गए, जितने भी रोम थे सभी खड़े हो गए। गाय मेमने की तरह मेमियाती हुई बोली, जानती हूँ तुम जंगल के राजा हो, बलशाली हो, साहसी हो, लेकिन लेकिन क्या? शेर ने झिड़क कर कहा, यही कि तुम मुझे मार डालोगे। लेकिन फिर लेकिन लेकिन क्या? भूखा शेर झुंझलाया, जो कुछ तुझे कहना है जल्दी जल्दी कह। जानती नहीं कितने दिनों से मैं भूखा प्यासा हूँ। फिर अपने तेज पंजों से जमीन खुरचते हुए घूर कर उसने गाय की ओर देखा। बेचारी दुबली गाय घबरा उठी। लाख प्रयत्न करने के बाद भी मुंह से आवाज़ न फूटी। बड़ी देर बाद खांसती हुई बोली, वन के राजा, मैं अपनी मौत से नहीं डरती। तुम मुझे जब चाहो खा लो, लेकिन मेरी एक प्रार्थना है, मेरा एक बछड़ा बहुत छोटा, वह केवल मेरे दूध पर ही जीवित है। हम लोग इस वीडियो को आगे बढ़ाते हैं, फिर नेक्स्ट वीडियो में इसके आगे देखते हैं। Thank you.